Welcome back to our YouTube channel jaswal GK tech. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो हम पढ़ रहे थे river system in HP. HP में आपकी कौन कौन सी रिवर्स जो हैं वो मेन रिवर जो एचपी में बहती है उनके बारे में हम पढ़ रहे थे। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था आपका इंट्रोडक्शन पढ़ा था हमने अपनी जो भी रिवर्स हैं चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, यमुना, इनके बारे में हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा था। अब इन, इनके बारे में जो वो डिटेल से पढ़े थे तो हमने सिर्फ अभी तक एक रिवर कंप्लीट करी थी और वो थी हमारी यमुना। आज जो है वो हम सतलुज रिवर के बारे में जो है वो पढ़ेंगे। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। सो, हम पढ़ेंगे आज सतलुज रिवर के बारे में। सतलुज रिवर आपकी कहाँ से ओरिजिनेट होती है, कहाँ पे एचपी को एग्जिट करती है और एचपी में कहाँ से ये एंटर करती है, वो सब जो है वो हम आज इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। इससे पहले हम यमुना के बारे में पढ़ा था। यमुना जो है आपकी वो सबसे छोटी है वाटर वॉल्यूम के बेसिस पे भी और आपकी लेंथ के बेसिस पे भी बेसिस पे भी सबसे छोटी जो रिवर है वो है आपकी यमुना, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे सतलुज। सतलुज जो है वो आपकी लॉन्गेस्ट रिवर है एचपी में, ठीक है। सो सतलुज क्या है आपकी सबसे बड़ी रिवर है एचपी की लेंथ के बेसिस पे, ठीक है। इसकी लेंथ सबसे ज़्यादा है, ठीक है। और सेकंड पे कौन है आपकी जिसकी लेंथ सबसे ज़्यादा है, तो सेकंड लॉन्गेस्ट जो है वो है आपकी ब्यास रिवर। इसी के साथ ये याद रखिएगा जो सतलुज है वो सेकंड लार्जेस्ट है। लार्जेस्ट का मतलब है कि क्या है ये आपकी वाटर वॉल्यूम जिसका ज़्यादा है, तो वाटर वॉल्यूम के बेसिस पे सबसे बड़ी नदी है आपकी चेनाब और सतलुज जो है वो आपकी सेकंड लार्जेस्ट रिवर है। तो दोनों याद रखिएगा, सेकंड लार्जेस्ट है in term of water volume. तो फर्स्ट कौन होगी आपकी, जो लार्जेस्ट होगी वाटर वॉल्यूम के बेसिस पे वो है आपकी चेनाब और सेकंड लार्जेस्ट है आपकी सतलुज वाटर वॉल्यूम के बेसिस पे। और जिसकी लेंथ वाइज सतलुज सबसे बड़ी है और सेकंड पे आपकी जो ब्यास है दूसरे नंबर पर वो है सबसे बड़ी, ठीक है। और यमुना जो है वो आपकी सबसे छोटी है लेंथ वाइज भी और वाटर वॉल्यूम वाइज भी, ठीक है। सो आगे हम पढ़ते हैं इनका वैदिक नेम याद रखिएगा। वैदिक नेम है आपका सतलुज का स्तुद्री और संस्कृत नेम है इसका स्तुदर, ठीक है। और एक याद रखिएगा जो सतलुज रिवर है आपकी, इसके बारे इसका उल्लेख जो है वो कहाँ पे मिलता है, इसका उल्लेख जो है वो आपका मिलता है महाभारत में, ठीक है। इसके अलावा आपकी चार रिवर्स जो हैं यमुना को छोड़ के बाकी जो आपकी चार रिवर बसती हैं उनका उल्लेख जो है वो आपका किस में दिया हुआ है, तो उसका उल्लेख दिया गया है आपका ऋग्वेद में, ठीक है। तो अगर आपसे ऑप्शन में पूछा गया होगा, अगर आपके पास तो सॉरी जो आपका अगर ऑप्शन में अगर आपको आए कि जो आपकी सतलुज रिवर है उसका उल्लेख किसमें मिलता है, तो ऋग्वेद और महाभारत में जो आपका सतलुज रिवर का जो है वो उल्लेख मिलता है। सतलुज रिवर के अलावा ऋग्वेद में आपके पास चेनाब, रावी और ब्यास इनका भी जो है वो उल्लेख मिलता है, ठीक है। यमुना जो है उसका उल्लेख ऋग्वेद में नहीं है, ठीक है। तो याद रखिएगा दोनों ऋग्वेद और महाभारत में जो है आपका सतलुज रिवर का उल्लेख जो है ये मिलता है, ठीक है। और ये जो है आपकी किसकी ट्रिब्यूटरी है, तो इंडस रिवर जो आपकी जो सिंधु नदी है उसकी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है आपकी सतलुज रिवर, ये भी याद रखिएगा। लेंथ कितनी है आपकी सतलुज रिवर की, तो जो सतलुज रिवर है इसकी लेंथ है 320 किलोमीटर, ठीक है, एचपी में। और तिब्बत से ये आपकी राइज होती है, ठीक है। तिब्बत में आपका रक्स, सॉरी, तिब्बत में आपका राकस लेक है, ठीक है। राकस लेक आपकी कहाँ पे है, तो माउंट कैलाश का जो सदर्न स्लोप है, ठीक है, उसका जो उसके नियर जो मानसरोवर लेक है उसी से आपकी एक राकास लेक जो है वो बनती है, जहाँ से आपका सतलुज का क्या है ओरिजिन है, ठीक है। तो याद रखिएगा। और टोटल लेंथ इसकी है एक हज़ार चार सौ अड़तालीस किलोमीटर। एचपी में इसकी लेंथ 320 किलोमीटर है। और जो आपकी एचपी में एंटर करती है आपकी सिपकी पास, सिपकिला पास किन्नौर, तो किन्नौर का जो सिपकिला, सिपकी पास है या सिपकिला पास है वहाँ पे आपका ये एंटर करती है सतलुज एचपी में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा गया है। तो सिपकी पास जो है आपका किन्नौर में, वहाँ पे आपका सतलुज जो है वो himachal में एंटर करती है, ठीक है। तो ये आपका इसका ओरिजिन है राकास लेक तिब्बत, ठीक है, जो मानसरोवर लेक से बनी हुई है आपकी, मीन्स कि मानसरोवर जो लेक है आपकी उससे पानी मिलता है आपका राकस लेक को, जहाँ सतलुज रिवर का ओरिजिन है, ठीक है। और जो सतलुज रिवर है इसे तिब्बत में क्या कहा गया है, तो सतलुज रिवर को तिब्बत में लैंग जैंग जैगबो कहा गया है और लॉन्ग चैन खाबो कहा गया है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं सतलुज रिवर ब्रेक धौलाधार या रामपुर बुशहर। अब जो आपकी धौलाधार रेंज है, ठीक है, धौलाधार रेंज को ब्रेक करता है आपका सतलुज कहाँ पे, रामपुर बुशहर में, ठीक है। इसके अलावा आपकी रावी जो है वो धौलाधार और पिंजौर जो है, पिन सॉरी पीर पंजाल जो रेंज है उसको सेपरेट करती है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। बाकी हम पढ़ेंगे ब्यास रिवर जो है वो भी आपकी जो है वो सब सो ब्यास जो है वो भी आपकी धौलाधार को सेपरेट को जो है वो ब्रेक करती है, लेकिन कांगड़ा में, और जो रावी है वो चंबा में धौलाधार और पीर पंजाल को सेपरेट करती है। तो ये सब याद रखिएगा। आगे जब हम रावी और ब्यास के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें हम दोबारा से पढ़ेंगे, तो याद रखिएगा जो सतलुज है ये धौलाधार को कहाँ पे ब्रेक करती है, जो आपकी धौलाधार रेंज है रामपुर बुशहर में धौलाधार रेंज को ब्रेक करती है सतलुज रिवर, ठीक है। उसके बाद आपकी लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी ऑफ इंडस, तो सतलुज जो रिवर जो है वो लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी आपकी सिंधु नदी की, ठीक है। और एचपी को कहाँ पे एग्जिट करती है, तो ऊना के नियर जो है एचपी को एग्जिट करती है और नंगल पंजाब में जो है वो आपकी फ्लो करने लगती है। और लास्ट में आपकी ये पाकिस्तान में इंडस नदी में जो है वो मिल जाती है, ठीक है। इसीलिए आपकी जो सतलुज है वो इंडस रिवर की सबसे बड़ी सहायक नदी है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि सतलुज रिवर जो है वो इंडस को कहाँ पे मिलती है, तो सतलुज रिवर इंडस को ज्वाइन करती है कहाँ पे, पाकिस्तान में, ठीक है। इसके अलावा जो आपका सतलुज रिवर है ये किन्नौर को दो टू इक्वल पार्ट्स में जो है वो डिवाइड करती है, ठीक है। इसके अलावा जो आपकी सतलुज है उसके कुछ और नेम है, जैसे मुखसंग, संपू, समुद्रंग, जुंगटी एक्सेट्रा, ये जो है इसके कुछ और नेम्स हैं आपके, ठीक है। इसके अलावा जो सतलुज है, सॉरी, जो सतलुज है इसका ग्रीक में नेम क्या है, तो सतलुज का ग्रीक में नेम है हुप्सिस। क्या है, हुप्सिस, H U F S double E S, हुप्सिस। इसके अलावा जो एंशियंट ग्रीक नाम है वो क्या है, तो एंशियंट ग्रीक नाम जो है आपका वो है ज़ारा द्रोस। तो ये दोनों याद रखिएगा। ये आपका ग्रीक नेम है, क्या है, हुप्स, सॉरी हुप्सिस। और जो आपका एंशियंट ग्रीक नाम है वो क्या है, एंशियंट ग्रीक नाम जो है वो है ज़ारा द्रोस। तो दोनों याद रखिएगा। इसके अलावा आपके पास ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी हैं सतलुज की, तो सतलुज की जो ट्रिब्यूटरी है आपकी वो है कौन कौन सी, बसपा, स्पीति, नोगली और सोन। ट्रिक्स कैसे याद रखेंगे आप, सोना बस स्पीति पहुंच गई, पहुंच और गई को नहीं होगा आपका क्या होगा, तो आ, सो सो से आपका सोन होगा, ठीक है, एन ए से आपका नोगली होगा, बस से आपका बसपा होगा और स्पीति जो है आपकी स्पीति रिवर जो है वो होगी, ठीक है। सो जो आपकी इंडस रिवर है उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं आपकी वो कौन कौन सी है, तो एचपी में जो पांच रिवर बहती है उनमें से चार रिवर जो है वो इंडस की ट्रिब्यूटरी है और उनमें सबसे बड़ी जो है वो आपकी सतलुज जो है वो इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद जो हमारे पास आता है वो है आपका लास्ट में ये आपकी कहाँ पे ड्रेन होती है, तो सबसे लास्ट में जो सतलुज है वो ड्रेन होती है आपकी इंडस में, कहाँ पे, पाकिस्तान में, ठीक है। अब हम ट्रिब्यूटरीज के बारे में पढ़ लेते हैं। सो जो हमारी ट्रिब्यूटरीज हैं, सबसे पहले हमारे पास आती है बसपा रिवर। सो हमारे पास आया बसपा रिवर। बसपा रिवर जो है वो सतलुज की सहायक नदी है, ठीक है। और कहाँ से ये निकलती है, तो ये आपकी निकलती है बसपा हिल से। कहाँ से निकलती है, बसपा हिल से जो है निकलती है, जिसे नेला पास जो है कहा जा, बसपा हिल या फिर आपका नेला पास जो है वहाँ पे एक ग्लेशियर है जहाँ से आपकी बसपा रिवर जो है वो निकलती है, ठीक है। और जो बसपा है ये सतलुज को ज्वाइन करती है कहाँ पे, तो कल्पा में आपका करचम है, कल्पा में, वहाँ से जो है ये आप वहाँ पे जो है आपकी बसपा वो सतलुज को ज्वाइन कर लेती है, ठीक है। और जो सतलुज रिवर है ये किन्नौर डिस्ट्रिक्ट को कहाँ पे जो है वो एग्जिट करती है। सो जो सतलुज रिवर है ये एग्जिट करती है, ये लीव करती है किन्नौर को वेस्ट चौहरा में, ठीक है, वेस्ट चौरा चौहरा में, और शिमला डिस्ट्रिक्ट में जो है वो एंटर कर जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है स्पीति रिवर। तो जो स्पीति रिवर है ये आपका कुंजुम पास है। कुंजुम का पास कहाँ पे है आपका, लाहौल स्पीति में। तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट हमें जो है वो जो आपके दर्रे हैं, पास क्या होता है आपका दर्रे। तो लास्ट में जो हम पासिस के बारे में पढ़ेंगे, himachal में कौन कौन से दर्रे हैं आपके, उनके बारे में हम पढ़ते हैं। अब पास क्या होता है आपका, जो दो मान लो जैसे एक ये पहाड़ है, एक ये पहाड़ है, आपने यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ का जो एरिया है इसको जो आपस में जोड़ता है उसे कहा जाता है पास। तो वैसे ही आपका है लाहौल और स्पीति को आपस में जो पास जोड़ता है वो क्या है, वो है आपका कुंजुम पास। तो ये याद रखिएगा कहाँ पे है, ये लाहौल स्पीति में है। और जो आपकी स्पीति रिवर है ये सतलुज को कहाँ पे ज्वाइन करती है, तो किन्नौर के नामगिया में आपकी सतलुज को ज्वाइन करती है स्पीति रिवर, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा जो आपकी स्पीति रिवर है के किनारे जो है आपका कौन कौन से शहर बसे हुए हैं, तो स्पीति जो रिवर है उसके किनारे बसे हुए हैं आपका हंस सॉरी हंसी एंड धनकर गोम्पा। क्या क्या बसा हुआ है, हंसी एंड धनकर गोम्पा जो आपका है स्पीति रिवर के बैंक पे जो है वो किनारे पे बसे हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है आपका नोगली खड्ड, ठीक है। सो नोगली खड्ड जो है आपकी ये ज्वाइन करती है सतलुज को रामपुर बुशहर जो है आपका, उससे थोड़ा सा नीचे जाके जो है आपकी नोगली खड्ड सतलुज को ज्वाइन करती है, ठीक है। ट्रिब्यूटरीज हैं इसकी मंडी में कौन कौन सी, तो मंडी में जो सतलुज की ट्रिब्यूटरीज हैं, सतलुज की जो सहायक नदियां हैं मंडी डिस्ट्रिक्ट में वो है सियोन, बाहलू, कोटलू, बहना, सीमन, बंतेहरर, खडेल, बागमती। तो ये जो है आपकी मंडी में ट्रिब्यूटरीज हैं।
किसकी? सतलुज की, ठीक है। और जो आपका कुल्लू का निर्मंड है आपका, सॉरी, जो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के निर्मंड को जो है आपका रामपुर के सामने जो है ये आपकी छूती है, ठीक है। तो रामपुर के सामने ही आपका कुल्लू डिस्ट्रिक्ट का निर्मंड जो है वो पड़ता है, उसे जो है ये आपकी छूती है, ठीक है, जो आपकी नोगली खड्ड है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास हम यहाँ से फिर ये पास होती हुई मुंजुम, बागरा, बतवारा, देहराट एंड देहर होके जो है वो पास होती है आपकी नोगली खड्ड। नेक्स्ट है हमारे पास सोन रिवर। तो जो सोन रिवर है हमारे पास ये राइज होती है जो आपका शिवालिक रेंज है उसकी जो सदर्न स्लोप है, ठीक है, जो दक्षिण जो उसकी ढलान है वहाँ से आपकी ये राइज होती है, जिसे सोलह सिंगी रेंज भी कहा जाता है, ठीक है। तो जो शिवालिक रेंज की सदर्न स्लोप है उसे सोलह सिंगी रेंज भी कहा जाता है। तो ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया था। तो क्या है आपका सोलह सिंगी रिंग, ठीक है, सॉरी, और ये आपका इसमें था, ठीक है। इसके अलावा ये याद रखिएगा जो आपकी शिवालिक हिल्स हैं, ठीक है, उसके थोड़ा शिवालिक हिल्स के आगे आपका एचपी और पंजाब का जो है वो बॉर्डर पड़ता है, ठीक है। इसके अलावा हम याद रखेंगे आप जो सतलुज के किनारे बसे शहर हैं वो कौन-कौन से हैं। तो सतलुज के किनारे बसे हुए शहर हैं आपका बिलासपुर, स्वारघाट, रामपुर, Tatapani. Tatapani आपका डिस्ट्रिक्ट मंडी में पड़ता है, ठीक है, सलापड़ा एक्सेट्रा। तो ये सब जो है वो आपकी सतलुज रिवर के किनारे पे हैं जो है वो पड़ते हैं। इसके अलावा एक और याद रखिएगा, क्या एशिया का सबसे बड़ा ब्रिज कौन सा है आपका? बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के कंदरौर में है, ठीक है। जो हिमाचल की बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट है उसमें जो आपका कंदरौर ब्रिज है, जगह का नाम भी कंदरौर है इसलिए वहाँ का नाम कंदरौर ब्रिज है, वो एशिया का सबसे ऊंचा पुल है, ठीक है। सबसे ऊंचा पुल जो है वो है आपका कंदरौर। और कौन से एनएच पे पड़ता है आपका? तो एन एच एट्टी एट पर जो है आपका कंदरौर ब्रिज पड़ता है। याद रखिएगा, क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है एग्जाम में। इसके अलावा सतलुज रिवर पे है आपकी गोविंद सागर लेक, जो गोविंद सागर भाखड़ा डैम की वजह से बनी हुई है, ठीक है। एक आर्टिफिशियल लेक है और एचपी की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक है आपकी गोविंद सागर लेक, ये भी याद रखिएगा। और जो आपका वर्ल्ड का हाईएस्ट ग्रेविटी डैम क्या है आपका भाखड़ा डैम, वो भी आपका सतलुज रिवर पर ही बना है। इसके अलावा जो सतलुज रिवर है वो एचपी की सबसे बड़ी रिवर है, ठीक है, लेंथ वाइज, और सेकंड लार्जेस्ट है वॉल्यूम वाइज, दोनों याद रखिएगा। इसके अलावा जो सतलुज है आपकी वो लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है किसकी? तो लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है वो आपकी इंडस की। ये सब याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Bye bye, thank you.